चलिए साथियों, बात करते हैं केंद्रीय प्रत्यक्ष कर के प्रकार के बारे में। ऐसा कर जो कि केंद्र सरकार के द्वारा वसूला जाता है, जो कौन सा कर है, प्रत्यक्ष कर। केंद्र सरकार के द्वारा जो केंद्र सरकार यानी कि डायरेक्ट टैक्स जो है केंद्र सरकार के द्वारा जो वसूला जाता है उसके थोड़े से प्रकार देखते हैं। तो सबसे पहला जो प्रकार है उसको हम कह सकते हैं Income Tax या कहें आयकर, ठीक है। तो आइए देखते हैं, पहला कर देखते हैं यानी कि आयकर या कहें Income Tax, ठीक है। तो किसी व्यक्ति की शुद्ध आय पर आयकर लगाने का प्रावधान किया गया। भैया आय क्या होती है, इनकम क्या होती है? तो मान लीजिए कोई व्यक्ति है और वो क्या करता है, किसी दुकान पर या फिर किसी आ, सरकारी कंपनी में या कहें किसी सरकार का क्या है एक आ, कर्मचारी है और उस कर्मचारी जो है वह काम करता है, उसके बदले में उसको क्या मिलता है, मजदूरी मिलती है या फिर जो भी पैसा मिलता है वह उसकी आय हो जाती है। तो आय कर क्या होता है, उसकी जो भी वो आय करता है यानी कि जो भी उसकी कमाई होती है उस पर क्या है, एक निश्चित अनुपात में क्या लिया जाता है, उससे कर लिया जाता है। उसका आय में से कुछ हिस्सा सरकार के पास जाता है जो क्या कहलाता है, आपका डायरेक्ट टैक्स के रूप में दिया जाता है। किसको, केंद्र सरकार को दिया जाता है। आइए क्लियर करते हैं, एक एक पॉइंट देखते हैं। तो आयकर यानी कि Income Tax, ठीक है। तो किसी व्यक्ति की शुद्ध आय पर आयकर लगाने का प्रावधान किया गया है और यह आयकर कौन वसूलता है तो उसको देखते हैं। तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि central board of direct tax CBDT के तहत आयकर जो विभाग है इसकी वसूली करता है। मैं फिर से बता दूं, जो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड है उसका एक विभाग है जिसको हम कहते हैं आयकर विभाग, यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ इनकम या Income Tax डिपार्टमेंट। तो आयकर विभाग क्या करता है, इस कर की वसूली करता है, ठीक है। तो आयकर प्रणाली में सुधार करने के लिए समय समय पर क्या किए गए हैं, आपके क्या किए गए हैं, बदलाव किए गए हैं। और किसमें किए गए हैं, आपका जो आयकर अधिनियम 1961 है उसमें समय समय पर बदलाव किए जाते रहे हैं। शेयर बाजार की अगर बात इसमें हम थोड़ी सी जानकारी लें तो शेयर बाजार, बैंकिंग तथा पाँच हज़ार से अधिक लेन देन के लिए पैन कार्ड क्या कर दिया गया है, ओ सॉरी पचास हज़ार से अधिक का लेन देन करने के लिए क्या कर दिया गया है, पैन कार्ड जो है, है कि क्या कर दिया गया है, अनिवार्य कर दिया गया है। अगर आप पचास हज़ार से अधिक का लेन देन करते हैं तो आपको क्या है, पैन कार्ड अनिवार्य होगा यहाँ पर डालना। तो इस समय ढाई लाख से कम या ढाई लाख या ढाई लाख से कम आय वाले लोग जो हैं उन पर कोई भी कर नहीं लिया जाएगा। इसका मतलब हुआ कि आप अगर ढाई लाख रुपए तक कमाते हैं, यानी कि up to two point five lakhs अगर हम बात करें तो ढाई लाख तक की अगर बात करें तो आप पर क्या है, किसी भी प्रकार का कोई कर या टैक्स नहीं वसूला जाएगा। जैसे ही आप ढाई लाख प्लस एक रुपया आप कमाएंगे, इसका मतलब हुआ कि जैसे ही आप ढाई लाख क्रॉस करेंगे वैसे ही आप पर क्या होगा, जो टैक्स है या फिर जो कर है वह लगा दिया जाएगा। कौन सा, Income Tax लगा दिया जाएगा। तो यहाँ पर कुछ अब मैंने यहाँ पर स्लैब डाली हैं, यानी कि कुछ बनाई हैं, उनको आप देख सकते हैं कि 2020 जो चल रही है इस समय अगर हम बात करें टैक्स की, यानी कि Income Tax की slabs के बारे में, तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा कि अगर आप ढाई लाख रुपए तक कमाते हैं तो आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। अगर ढाई लाख से आप ऊपर जाते हैं और तीन लाख तक की अगर आप कमाई करते हैं तो आपको कोई कर नहीं, वो आपको पाँच परसेंट का कर देना पड़ेगा। इसके बाद आप तीन लाख एक रुपया और पाँच लाख के बीच में अगर कमाई करते हैं तो आपको पाँच परसेंट ही देना पड़ेगा। इसके बाद आप पाँच लाख एक रुपये से लेकर अगर दस लाख तक कमाते हैं तो आपको जो टैक्स यानी कि Income Tax के रूप में जो पैसा देना पड़ेगा वो आपका होगा बीस लाख रुपया, वो सॉरी बीस परसेंट। इसके बाद आप दस लाख से ऊपर चले जाते हैं तो आपको देना पड़ेगा अपनी आय का, कुल आय का कितना परसेंट, तीस परसेंट हमें किसको देना पड़ेगा, सरकार को देना पड़ेगा। यहाँ पर कुछ कैटेगरी भी बनी है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर जनरल कैटेगरी है तो ढाई लाख तक आपको कुछ नहीं देना पड़ेगा आपके। उसके बाद ढाई लाख से ऊपर जाते हैं तो पाँच परसेंट, इसके बाद तीन लाख से ऊपर जाते हैं तो आपको पाँच परसेंट तक देना पड़ेगा। उसके बाद पाँच लाख से ऊपर जाते हैं तो आपको बीस परसेंट देना पड़ेगा और दस लाख से ऊपर जाते हैं तो आपको तीस परसेंट देना पड़ेगा जनरल कैटेगरी का। इसके बाद आते हैं city senior citizen. Senior citizen वो होता है जो साठ साल साठ साल और साठ साल से क्या होता है ऊपर होता है, और अस्सी साठ और अस्सी के बीच में अगर वो होता है तो सीनियर सिटीजन कहलाता है। और इसका अगर इनकम है आपकी ढाई लाख रुपये तक तो क्या है वह उसको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। और उसके बाद ढाई से लेकर तीन लाख तक भी अगर उसकी इनकम है तो उसको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। इसके बाद बात आती है तीन लाख से लेकर पाँच लाख तक, तो अगर अगर सीनियर सिटीजन है तो उसको पाँच परसेंट तक देना पड़ सकता है। उसके बाद अगर पाँच परसेंट, उसके बाद अगर वो पाँच लाख से दस लाख तक अगर होता है तो उसको बीस परसेंट तक देना पड़ेगा, और दस लाख से अगर ऊपर है तो वो कितना देना पड़ेगा, आपको तीस परसेंट ही देना पड़ेगा। इसके बाद अगर वेरी सीनियर सिटीजन है यानी कि अस्सी साल या फिर उससे ऊपर है तो उसको आपका पाँच लाख तक आपका कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। उसके बाद फिर वही सेम है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये बांटा गया है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए केंद्र सरकार के द्वारा लगाया गया दूसरा प्रत्यक्ष कर देख लेते हैं, जिसको हम कह सकते हैं उपहार कर या फिर गिफ्ट टैक्स। ठीक है, तो यह एक तरह का प्रत्यक्ष कर है। प्रत्यक्ष कर का मतलब हम सीधी सी बात है कि भाई साहब आपको मान लीजिए ये एक गिफ्ट है तो आप किसी को देंगे तो जाहिर सी बात है उसका नाम होगा कि फलाना फलाना सिंह को हम क्या कर रहे हैं, एक गिफ्ट दे रहे हैं, तो उस पर नाम पड़ा होगा उसको, जिसको भी गिफ्ट देंगे, नाम को तो है नहीं कि भाई साहब फेंक दिया उसको कोई भी ले जाए और गिफ्ट पता नहीं चल रहा है, तो ये डायरेक्ट टैक्स है। क्यों डायरेक्ट है? क्योंकि सीधा किसी न किसी का उस पर नाम पड़ा होता है और किसी न किसी को वो दिया जाता है। ठीक है, तो एक तरह का प्रत्यक्ष कर है। इसके तहत विवाह आदि पर विवाह आदि पर रिश्तेदारों को मिले उपहार को छोड़कर बाकी के सभी पचास हजार से अधिक की कीमत वाले उपहार यानी कि गिफ्ट पर क्या है तीस परसेंट तक कर हमें देना होता है दो हज़ार बीस के अनुसार। यानी एक बार फिर से मैं बोल दूं कि आप मान लीजिए ये है आपका पचास हज़ार का कोई माल, और पचास हज़ार का माल आप किसी को देते हैं, मान लीजिए आप अपनी गर्लफ्रेंड को देते हैं या फिर मान लीजिए आप अपने पड़ोसी पड़ोसी को या आप मान लीजिए आप अपने फ्रेंड को देते हैं, तो क्या होगा उस पर, क्या होगा आपका तीस परसेंट, अगर पचास हज़ार से ऊपर का है तो आपको तीस परसेंट एक्स्ट्रा चार्ज करना होगा। अगर वो सत्तर हज़ार रुपये की तो उसे सत्तर हज़ार प्लस तीस परसेंट गिफ्ट टैक्स के रूप में देना होगा केंद्र सरकार को। अगर मान लीजिए ये पचास हज़ार का माल है या फिर पचास हज़ार से नीचे का है और आप क्या करते हैं, अपनी बीवी को गिफ्ट देते हैं या फिर अपने पिताजी को गिफ्ट देते हैं या अपनी साली को गिफ्ट देते हैं या फिर अपने सास को गिफ्ट देते हैं या फिर अपने ससुर को गिफ्ट देते हैं, यानी कि रिश्तेदारों को अगर गिफ्ट देते हैं तो उस पर क्या है, किसी भी तरह का कोई टैक्स नहीं देना होगा। समझ रहे ना बात को? अगर आपकी गर्लफ्रेंड को अगर देते हैं तो आपको क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा गर्लफ्रेंड को। समझना बात को? या फिर किसी और को देते हैं तो वो क्या होगा, आपका टैक्स देना पड़ जाता है। अब बहुत ज़्यादा खास गर्लफ्रेंड है, एक तरह से रिश्तेदार की तरह है और बहुत ज़्यादा प्यारी है, तो फिर एक रिश्तेदार के रूप में आ जाती है, तो उसको आपको क्या है, टैक्स नहीं देना पड़ेगा। अगर आपकी माता और आपके पिता अगर जानते हैं उसका घर में आना जाना है और गर्लफ्रेंड अगर गुप्त रूप से बनाई है तो उसको हो सकता है टैक्स देना पड़ सकता है। तो सीधी सी बात क्या है, अगर आपका कोई रिश्तेदार नहीं है, वो रिश्तेदार के रूप में अगर वो नहीं है तो आपको क्या होगा, पचास परसेंट से ऊपर वाले जो भी माल है उस पर क्या होगा, आपको थर्टी परसेंट का टैक्स देना पड़ सकता है। और अगर आप क्या हैं, रिश्तेदार हैं तो आपको किसी भी तरह का गिफ्ट टैक्स नहीं देना होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निगम कर यानी Corporate Tax. ठीक है, इसको समझते हैं, किसी कंपनी की शुद्ध आय पर लगाया जाने वाला यह एक प्रत्यक्ष निगम कर है। इस समय इसकी अगर दर की बात करें तो पच्चीस परसेंट है। तो पच्चीस परसेंट कब ली जाती है, जब चार सौ करोड़ से ऊपर का अगर टर्नओवर है तो आपको क्या होता है, निगम कर पच्चीस परसेंट देना पड़ सकता है।